गुल मॉनिंग बच्चों, आज हम हिंदी भार्सर के इकाई तीन, इकाई तीन में इकाई तीन का खा इसमें आपका प्रति वेदन, उसके अध्यान को है, तो प्रति वेदन क्या चीने बता है, तो किसी व्यक्ति या कोई घटना, या वस्तु के स्वेव उद्देश शिकून, सुष्पन इक्षण के उपरांत, तैयार किया गया संपून, जो भी आलेक है, वो आपका प्रति वेदन का लाए, तीक है, क्या बला, मैंने ये कहा, किसी घटना, व्यक्ति, वस्तु के उद्देश, पून इक्षण के पस्चाथ, तैयार किया गया संपून, विवरन जो है, प्रति वेदन का लाए, तीक है, जैसे आपके कलेट में कोई करकम चल रहा है, तो सुरू से लेके अंतत, आपने देखा, यहने देखने के बाद, आपने क्या-क्या घटना हुई, क्या-क्या करकम हुई, कौन-कौन सा निर्ती हुआ, नाटक हुआ, उसका बारिकी से करने की बाद, आप उसका अलिक त्यार करें, तो वहीं त्यार किया गया संपुन, विर्ण क्या क्या आता है, प्रति विदन का लाता है, ठीक है, यह हो गया, आप देखिए, इसकी कुछ विश्यस्ताया भी होती है, वहीं हम प्रतितन कर रहे हैं, तो इसके कौन को से नियाम में होती हैं, नियाओं को सब्सक्राइन होती है, इसकी यह भाषा कैसे होती हुने चील, तो इसकी जो भाषा एकदम स्रहर और सहर नहीं हो आर दो, की इंहें के अप्रियों का प्रयूंगे क्ने वस्तोंिष्ट में होना छी ठीके? को सठीक और संचिक्त होना चियी कि इसके लिए तत्य प्रक्ता होनी चेहिए अपके सामने के मां धीफ ढ़ागा přेंगाई है कि गाड़ी की साइड में थी गाड़ी कंड़ावर कैसा था कौन से गाड़ी कहां से आ रहे थी तो सारे सुपन जानकरी के परशाद वह एक लिख लिखता है तो वहीं क्या प्रति वेदान का लागा तो तप्षात्मा हुने चीज़ चीज़ तो तो देम ये खाज मुना जो आप लिख रहे हैं जो आप देखा उसी को वहां को वर्णन करना चलिए भाषा सटी कि अब बताने कि आप लंबे चौड़े वक्रियोग कर ये ठीक नहीं है इसकी जो भाषा है वह अन्डू भूले चीज़ है ठीक है ये प्रत्वेदाने कुश्ता यही आता है और जैस सब्सक्राइब करेंगे अन्ड कहां से करेंगे तो करभाद्ध भी होने जांगर्म बद्ध होने दिए घटना जटी हमारा करकन हुआ तो शुरु में क्या हो कतीत्रों स्वगत किया हो तो दे नाटक को देखका कि बच्चों के खुरू नहीं रिखना होता है या आपका प्रति वस्तूर के कुछ देश्य पूर्ण रिख्ण के पस्चा तयार किया गया वह संपूर्ण विवर्ण जो है प्रति विदन का लागता है ठीक है चलिए अब इसके आगे इतरचा करेंगे अगला चिप्टर का अब हम बात करेंगे विविन प्रकार के निमंत्र पत्र के बारे निमंत्र पत्र पत्र किस पकार के होते हैं निमंत्र पत्र किस पकार के बारे तो सबसे पर लगए देए कि निमंत्र पत्र है क्या चीए जो सभी कि परिवार में कुछियों का दिन आता है कुछिंड लेकि आता है और प्रत्य की परिवार होता हैं समाज में रहना चाहता है प्रतिक व्यक्ति के जीवन में खूसियां और बदमस्तिक को बाहर आती है को मातने के जीवन मतन पत्थ यहां कह सकते हैं साधी विभात हो सकते हैं शाधी विभाई है नाम कर अद्रहता है घटन समायर हो और आधी में हम सभी में व्यक्ति जूड़े हुए है समाद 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 समा जलता है कि संस्कार को बढ़ाने के संस्कार को जीवत रखने के लिए इस प्रुकर के आवजन करने पड़ते हैं हमें हमारे समाज के लोगों को आप दिमन तक भेजना पड़ता है तो इस पत उनी पकार के हैं ठीक है जासे है मंतार हैं कि प्रत्यक परिवार में चाब को हैं तो हमें कि आईज करीवार कि नहीं, समाज नहीं आएंगे समाज जो आते हैं जुड़ते ही संस्कार ठीक है दूसरा आपका है नामकर संबंध तो नामकर नाम देने के लिए नामकर संस्कार नामकर संबंध तो प्रतिक अलग तो होते हैं जो घृटार संस्कार घृटार संस्कार आपने कोई नहीं आफिस कोला है जाते हैं तो घार्टल के लिए आपकर नंगर पर भीना बढ़ाते हैं तो लोग आएंगे ठीक है तो आपके घृटार क्यों रखा गया तो परिवार के साथ अच्छा लगता है प्रिवार के साथ अगर को समाज को जुणे तो और चलगता है यह है तो समंदी और अंत्र पत्र भी लिखते हैं ठीक है तो आपको व्याख्यान सुनना चाहते हैं तो क्या करें भीटेंगे उसको ठीक है तो यह आपका हिसाई पांच का प्रतिवेदन और प्रकार के मंत्रपत्र समयप्त हो गया है ठीक है थैंक यूद्धि